मॉर्निंग स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप लोग अच्छे होंगे। बेटा, जैसा कि आप लोग देख पा रहे हैं, आज हम लोग करने जा रहे हैं class 9 का jaan Pehchan का One-shot revision, ठीक है। देखिए, दूर पास से आपके क्वेश्चंस नहीं आ रहे हैं पेपर में, ठीक है। अगर आते भी हैं, अगर आपको लगता है कि मैम हमें पढ़ना है, तो दूर पास की पूरी प्लेलिस्ट मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूँगी, आप वहाँ से देख के पढ़ लीजिएगा। बाकी jaan Pehchan की या grammar की भी पूरी जो भी प्लेलिस्ट रहेगी वो भी आपके साथ शेयर कर दी जाएगी, आप लोग वहाँ से डिटेल में पढ़ सकते हैं। यहाँ पे हम लोग One-shot करेंगे तो जो आपके सिलेबस में चैप्टर आ रहे हैं, है ना, जैसे अगर कोई नज़्म है तो उसका मरकज़ी ख्याल देख लेंगे हम, या आपके सिलेबस में जो राइटर या जो आपके पॉइंट इंपॉर्टेंट बताए गए हैं उनको देख लेंगे और क्वेश्चन आंसर्स देखेंगे, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं। अगर आपको डिटेल में चाहिए तो आप लोग डिटेल वीडियोस देख सकते हैं, लिंक मैं डिस्क्रिप्शन और कमेंट बॉक्स दोनों में शेयर कर दूंगी। तो चलिए शुरू करते हैं। तो देखिए बेटा, जैसा कि आप लोग जानते हैं आपका सिलेबस शेयर किया जा चुका है पहले से, है ना। तो इसमें पहली जो आपकी नज़्म है हिंदू मुसलमान, उसके जो आपके पोएट हैं यानी शायर हैं त्रिलोक चंद महरूम, उनके बारे में सिलेबस में दिया गया है कि आपको इनके बारे में पढ़ना है। देखिए, पढ़ना आपको सबके बारे में है, ठीक है, लेकिन कुछ इंपॉर्टेंट बताए गए हैं जैसे त्रिलोक चंद महरूम, डॉक्टर ज़ाकिर हुसैन, कबीर और डिप्टी नज़ीर अहमद, ठीक है। तो इनके बारे में स्पेशल रेफरेंस दिया गया है आपके सिलेबस में, अगर आप लोग चाहें तो सिलेबस को एक बार देख सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे मैं इन्हीं चारों के बारे में डिस्कस करूँगी। और मेन चीज़ ये होती है कि भाई हम इतने सारे शायर हैं, इतने सारे अदीब हैं, उनके बारे में कैसे याद कर सकते हैं, है ना। तो मैं आपको एक ट्रिक बताऊंगी साथ के साथ, तो आप लोग उसके हिसाब से सारे याद कर लीजिएगा। देखिए, सबसे पहले आपको क्या करना है, कोई भी राइटर हो, कोई भी आपके आ, मतलब शायर हैं या अदीब हैं, तो आपको क्या करना है, उनका नाम याद कर लेना है कि उनका रियल नेम क्या है, ठीक है। उसके बाद आपको दूसरी चीज़ ये याद करनी है कि वो कब और कहाँ पैदा हुए हैं, ठीक है, यानी सन और प्लेस दोनों चीज़ें, ठीक। और उसके बाद कब और कहाँ मरी हैं, ठीक है। तो इतनी चीज़ें आपको याद करनी है। इसके अलावा आपको ये याद करना है कि उन्होंने कौन सी किताबें लिखी हैं, या अगर उन्हें कोई ख़िताब वगैरह दिया गया है तो वो क्या है, ठीक है। इसके अलावा देखिए, जो उर्दू का शायर होगा उसे फ़ारसी आना आम बात है, अरबी आना आम बात है, है ना। कुछ ऐसे हैं जिन्हें आपकी इंग्लिश भी आती है, ठीक है, कुछ हैं ऐसे, सारे नहीं हैं, लेकिन अरबी, फ़ारसी, उर्दू ये आना एक नॉर्मल बात है सबके लिए, ठीक है। और फिर बाकी चीज़ें सबकी कॉमन ही रहती हैं कि शुरू से पढ़ने का शौक़ था, है ना, बहुत ज़हीन थे, समझ रहे हैं, घर का तालीमी माहौल था, तो ये सारी चीज़ें सब में ऑलमोस्ट सेम रहती हैं। तो आप मेन चीज़ ये याद करिए कि उनका असली नाम क्या है, कब और कहाँ पैदा हुए हैं, तखल्लुस क्या इख्तियार करते हैं, ठीक है? इस तरह से आप एक टेबल बना लीजिए, इस तरह से देखिए एक टेबल बनाइए, यहाँ आप उनका नाम लिखिए, यहाँ उनकी आप पैदाइश लिखिए और पैदाइश की जगह लिखिए, फिर यहाँ आप उनकी कब वो वफ़ात पाई उन्होंने, है ना, और किस जगह वफ़ात पाई ये लिखिए, उसके बाद यहाँ उनकी तसनीफ़ लिखिए, ठीक है? यानी कौन कौन सी किताबें, नज़में या अफसाने या ड्रामे जो भी है ए टू जेड उन्होंने क्या क्या लिखे, ठीक है? चलिए तो इस तरह से आप कर सकते हैं। अब इसकी इनकी जो पहली नज़्म जो आपको दी गई है उसका क्या नाम है, हिंदू मुसलमान। तो आपको पता है इस नज़्म का जो हम कह सकते हैं ख़ुलासा या हम कह सकते हैं मरकज़ी ख़याल, वो सिर्फ इतनी सी बात कही गई है कि देखिए हम सब क्या हैं, हम सब एक हैं, है ना। देखिए यहाँ लिखा है त्रिलोक चंद महरूम ने इस नज़्म के छोटे छोटे मिसरों में बताया है कि हिंदू और मुसलमान सब इंसान हैं, है ना, सब आपस में भाई भाई हैं, किसी तरह का भेदभाव करना दुरुस्त नहीं है, है ना, सब मिलजुल कर रहें, है ना। जो इंसान नेकी का काम करता है, जो दूसरों के लिए भलाई करता है, वो इज़्ज़त के काबिल है, ठीक है। अब आपसे मरकज़ी ख़याल और नज़्म का ख़ुलासा ये चीज़ें पूछ ली जाती हैं, इसलिए मैं ये आपके साथ शेयर कर रही हूँ। अब मरकज़ी ख़याल की अगर हम बात करें तो देखिए यहाँ लिखा है कि हिंदू मुस्लिम सब आपस में क्या है, एक ही मुल्क के बाशिंदे हैं, सब हिंदुस्तान के रहने वाले हैं, और सब आपस में क्या है, मुसलमान मतलब एक इंसान है, राइट। और दूसरी चीज़, किसी का अगर हम अपने देश के लिए कुछ करते हैं तो उसमें सबका ही फ़ायदा है, और अगर हम अपने देश के लिए बुरा चाहते हैं तो उसमें सबका ही नुकसान है। सिर्फ मेरे करने से आपका नुकसान नहीं होगा, सबका नुकसान होगा, मेरा भी नुकसान होगा, क्यों मैं भी उसी देश में रह रही हूँ, राइट। तो इसलिए यहाँ पर सिर्फ इतनी सी बात कही गई है कि हमें क्या करना है, मिलजुल के रहना है, लड़ाई झगड़े नहीं करने हैं, हम सब इंसान हैं, ठीक है। अब इसके अगर हम सवाल जवाब देख लेते हैं तो पहला सवाल आपका इज़्ज़त के काबिल कौन शख्स है, ये सवाल कई बार रिपीट हुआ है, बल्कि इस नज़्म के ना सारे सवाल क्या होते हैं, रिपीटेड होते हैं, किसी बार कोई सवाल पूछ लिया जाता है, किसी बार कोई, ठीक है। तो आप सारे पढ़ के जाएंगे। कहते हैं इज़्ज़त के काबिल कौन है, तो कहते हैं जो लोग भलाई के काम करते हैं वो इज़्ज़त के काबिल हैं, ठीक है। नज़्म में बुलबुले और गुलिस्तान किसे कहा गया है, तो बुलबुले दो हैं, इसलिए यहाँ के रहने वाले हिंदू और मुसलमानों को कहा गया है, ठीक है। और गुलिस्तान किसके लिए इस्तेमाल हुआ है, हमारे वतन हिंदुस्तान के लिए, ठीक है। आगे आ जाइए, ना इत्तेफाकी को आज़ार जा क्यों कहा गया है, ना इत्तेफाकी आपस में लड़ाई झगड़ा होना, तो इससे जान का नुकसान होता है, है ना, जानी माली नुकसान होगा। जब मेरे और आपके बीच में लड़ाई हो जाएगी, है ना, तो मैं चाहूँगी ना कि आपका नुकसान हो और आप चाहेंगे कि मैम का नुकसान हो जाए, है ना, झगड़े करेंगे, नुकसान करेंगे, किसी का सामान तोड़ देंगे, है ना। तो यहाँ पे यही बात बताई गई है। इसके बाद आखिरी क्वेश्चन है कामरानी। कामरानी का मतलब क्या होता है, कामयाबी, तरक्की। उसका क्या राज है, उसका राज यही है कि हम सब मिलजुल कर रहे एक साथ, ठीक है। इसके बाद यहाँ कुछ वाहिद जमा दिए गए हैं, एक बार आप देख लीजिएगा, मुतज़ाद दिए गए हैं, आप लोग देख लीजिएगा, ठीक है। इसके अलावा अगर कुछ डाउट हो, कोई कन्फ्यूजन हो तो आप लोग मुझसे पूछ सकते हैं।
अच्छा अगला सवाल देखिए, यहाँ लिखा है बहादुर शाह का हाथी। अच्छा अक्सर आपसे बेटा ऐसा क्वेश्चन भी पूछ लिया जाता है कि जो आपके सीन पैसेजेस आते हैं ना, जो आपके दरसी इक़्तिबास आते हैं, उसमें क्या होता है, इक़्तिबास देने के बाद ये लिख देते हैं कि बताइए इसका सबक का क्या नाम है और इसके मुसन्निफ़ का क्या नाम है, ठीक है। तो आप इस चीज़ को भी याद करिएगा। मान लीजिए अगर बहादुर शाह के हाथी का कोई इक़्तिबास दे दिया जाए तो आपसे पूछा जा सकता है कि इसके सबक का क्या नाम है और इसके मुसन्निफ़ का क्या नाम है, है ना। तो आपको पता होना चाहिए कि इसका सबक का नाम है बहादुर शाह का हाथी और इसके मुसन्निफ़ जो है मीर बाक़िर अली देहलवी हैं, ठीक है। अब इसमें पहला सवाल देखिए क्या लिखा है, बहादुर शाह ने लाहौरी दरवाज़ा क्यों तोड़वाया था? तो आपको पता है कि उनका जो हाथी था मौला बख्श, उसके ऊपर अगर अमारी लगा दी जाती थी तो वो दरवाजे से निकल नहीं पाता था, इसलिए उसे तोड़वा दिया गया था। अगला लिखा है मौला बख्श के पास बच्चे क्यों आते थे? वो इसलिए आते थे ताकि वो उन पे सवार हो सकें और गन्ने वगैरह खा सकें, है ना। अगला सवाल है हाथी की रोटी कैसी होती है? ये क्वेश्चन रिपीटेड है कई बार, तो आप लिख दीजिएगा दो तीन इंच मोटी होती है। अगला सवाल लिखा है मौला बख्श ने खाना क्यों बंद कर दिया था? तो आपको पता है कि भाई जो फेल बाम था, यानी जो उसकी रखवाली करता था हाथी की, उसने कहा था कि ये बच्चों को सब चीज़ें खिला देता है और ख़ुद खाता है कम, है ना, इससे तो हमारा नुकसान हो रहा है, इसलिए बच्चों को यहाँ पे ना आने का हुक्म दे दिया जाए, है ना। और जब बच्चे नहीं आए तो उसने भी खाना बंद कर दिया कि मैं भी नहीं खाऊंगा जब तक मेरे दोस्त नहीं आएंगे। इसी तरह से अगला सवाल लिखा है कि भाई बादशाह और मौला बख्श में कौन सी बातें मिलती जुलती थी? तो आपको पता है दोनों में एक ही बात मिलती जुलती थी, ये कि दोनों पहले अवाम का करते थे, बाद में ख़ुद खाते थे, है ना। और जो भी चीज़ है उनके पास वो शेयरिंग शेयरिंग करते थे, ठीक। अब अगर हम अगले चैप्टर पे आ जाते हैं तो अगला चैप्टर है आपका नादान दोस्त, जिसको किसने लिखा है? मुंशी प्रेमचंद ने लिखा है, ठीक है। वैसे तो देखिए प्रेमचंद भी इंपॉर्टेंट है, आप लोग उनके बारे में भी पढ़ लीजिएगा, लेकिन सिलेबस में आ, उनको नहीं लिखा हुआ था, मेंशन नहीं किया था स्पेशल रेफरेंस में, इसलिए मैंने यहाँ पे उनका स्क्रीनशॉट नहीं लिया है। आप अगर चाहें तो पढ़ लीजिएगा, बल्कि चाहे नहीं, मैं अपनी तरफ से यही कहूँगी कि आप प्रेमचंद को पढ़ के जाएँ कि कब वो कहाँ पैदा हुए हैं, क्योंकि बहुत बड़े अफसाना निगार हैं वो, है ना, अक्सर देखे भी जाते हैं पेपरों में, तो इसलिए आप लोग एक बार पढ़ लीजिएगा उनको, ठीक है। बाकी भी पढ़ के जाइएगा, मैं किसी चीज़ को ये नहीं कहती कि ये वीडियो आपके लिए सफिशिएंट है, ये एक सरसरी तौर पर आपका रिवीजन है। जिस बच्चे ने कुछ नहीं पढ़ा पूरी साल, वो अगर ये पढ़ेगा तो हम ये कह सकते हैं कि हाँ भाई वो पास हो जाएगा, ठीक है। लेकिन अगर आप चाहते हैं कि आपके ninety percent, ninety nine percent marks आएँ, तो आप बेहतर है कि ये भी देखें और डिटेल वीडियो करके जाएँ, है ना। सारी वीडियोज़ जो है डिटेल में देख के जाएँ कि कुछ भी आ जाए आप करके आएँ, कोई भी एक क्वेश्चन भी आप छोड़ के ना आएँ, राइट। चलिए आगे आ जाइए। तो अब इसमें पहला सवाल आपको लिखा हुआ है, घोंसला देखकर बच्चों के दिल में क्या ख्वाहिश पैदा हुई? तो आपको पता है बच्चों के दिल में ये ख्वाहिश आई थी कि भाई चिड़िया के अंडे कैसे होंगे, किस रंग के होंगे, बच्चे कैसे निकलेंगे, है ना, उनके पर होंगे नहीं होंगे, ये इस तरह के बहुत सारे सवालात थे जो उनके दिल में थे।
अगला सवाल लिखा है कि घोंसले तक पहुँचने के लिए केशव ने क्या तरकीब की थी? तो आपको पता है कि वो भाई स्टूल लाया, वो स्टूल के नीचे छोटा, स्टूल छोटा पड़ गया था तो इसके लिए उसने नहाने वाली चौकी रख दी थी, है ना। फिर उसके बाद श्यामा से कहा इसे पकड़ो और तब वो खुद चढ़ा था, घोंसले तक पहुँचा था, ठीक है। अगला सवाल लिखा है श्यामा को अपने भाई केशव पर तरस क्यों नहीं आया था? तो श्यामा को ऐसा लगता था कि जो बच्चे मतलब अंडे जो टूटे हैं ना वो केशव की वजह से ही टूटे हैं, केशव ने उन्हें सही से नहीं रखा होगा इसलिए वो अंडे गिर गए हैं, ठीक है, इसलिए उसने अम्मी से सारी शिकायत कर दी। अगला सवाल लिखा है परिंदों के अंडों को क्यों नहीं छूना चाहिए? तो आपको पता है अगर हम अंडों को छू लेते हैं तो वो हिल जाते हैं, उसके बाद ना वो गंदे हो जाते हैं। गंदे इन द सेंस के मतलब वो हिल जाते हैं या कुछ भी साइंटिफिकली रहा होगा कुछ एक, बहरहाल उसमें से ना बच्चे नहीं निकलते हैं, तो इसलिए चिड़िया फिर उन्हें नहीं सहती और उन्हें गिरा देती है, खुद फेंक देती है कि इसमें से बच्चे नहीं निकलेंगे, और चिड़ियों को ये बात पता चल जाती है कुदरती तौर पर। अगला सवाल देखिए यहाँ लिखा है घोंसले से ज़मीन पर अंडे किसने गिरा दिए थे और क्यों? तो आपको पता है कि वो किसने गिराए थे, चिड़िया ने गिराए थे। और क्यों गिराए थे? क्योंकि उसे केशव ने छू लिया था और उन्हें पता चल गया था कि छूने की वजह से ये क्या हो गए, ख़राब हो गए और अब इसमें से बच्चे नहीं निकलेंगे, ठीक है। अब आपका अगला चैप्टर जो है वो ओस है, वो आपका नहीं आ रहा है, ठीक है। ओस जो चैप्टर है इंशाइया वो आपका नहीं आ रहा है, इसलिए अब हम अगले चैप्टर पे आ जाते हैं। ये आपका एक गीत है अख्तर शेरानी का, एक देहाती लड़की का गीत, ठीक है। अब यहाँ पे आपको पहला सवाल लिखा है लड़की के गाते वक्त किस तरह का माहौल था? तो आपको पता है फ़िज़ा पर बदली छाई हुई थी, है ना, छम छम मतलब मीना बरस रही थी, धीरे धीरे बारिश हो रही थी, है ना। तो उसके गाने से मतलब बहुत अच्छा आ, हम कह सकते हैं आ, बहुत खूबसूरत माहौल था, खुशनुमा माहौल था, बाहर का मौसम था, ठीक है। आगे आ जाइए। अब कहते हैं लड़की गमगीन लय में क्यों गा रही थी? तो आपको पता है कि भाई वो हो सकता है उसका ससुराल हो और उसे अपने माँ बाप की याद आ रही हो, इसलिए वो गमगीन लय में गा रही थी। आगे लिखा है अगला सवाल, लड़की किन चीज़ों से बेपरवाह होकर गा रही थी? तो उसके आसपास जितनी चीज़ें थीं उस वक्त मौजूद, है ना, वो उन सब चीज़ों से बेपरवाह होकर गमगीन लय में गा रही थी, उसे किसी चीज़ की कोई फ़िक्र नहीं थी, ठीक है। अब यहाँ आपको दिया गया कि भाई बकरी है, उसका बछड़ा है, ठीक है, या और भी चीज़ें हैं जो उसके आसपास हैं, उन सब चीज़ों से वो बेपरवाह है और अपनी अपनी एक धुन में वो गा रही है, ठीक है। अगला सवाल जो है आपका चैप्टर है चिड़ियाघर की सैर, ये आपका मजमून है, ठीक है, ये कहीं से अखज़ किया गया है इसलिए इसके राइटर का नाम यहाँ मौजूद नहीं है, ठीक। तो अब इसमें आपके सवाल लिखेंगे भाई पांडे को घने बालों से क्या फ़ायदा है, ठीक है। तो देखिए आपको पता है कि भाई जो पांडा है वो ठंडे मुल्क का रहने वाला है जानवर है, है ना, इसलिए उसके जिस्म पे क्या है, घने बाल हैं ताकि वो उसे सर्दी से बचा सकें। अगला सवाल देखिए लिखा है कंगारू अपने पेट पर बनी थैली से क्या काम लेता है? तो आपको पता है कि भाई वो उस पर क्या करता है, अपने बच्चे को रखता है और खूब तेज़ी से भागता है। अगला सवाल लिखा है कि कंगारू की ग़िज़ा क्या होती है? तो कंगारू की ग़िज़ा क्या है, फल, सब्जियां, पत्तियां, नरम घास, है ना, उसे गेहूं भी पसंद है, ये सारी उसकी ग़िज़ा है। ये क्वेश्चन पेपर में अक्सर आता है तो आप लोग इसे देख लीजिएगा।
अगला सवाल लिखा है, पेट भरने के बाद शेर क्या करता है? ये क्वेश्चन भी बेटा कई बार पेपर में देखा गया है, तो आप लोग इसे भी देख के जाइएगा। जितने भी क्वेश्चन आंसर मैं आपको करा रही हूँ, कोशिश करिए कि आप लिख लिख के देखें, क्योंकि आप लोग की इमला में बहुत गलतियाँ होती हैं बाद में, है ना। तो लिख लिख के देखिए, सारे क्वेश्चन आंसर आपके सामने हैं, लिखिए, आंसर को लिखने की कोशिश कीजिए, ठीक है। अगला सवाल लिखा है, पेट भरने के बाद शेर क्या करता है? तो आपको पता है पेट भरने के बाद शेर जो है वो आराम करता है। अगला लिखा है, चिंपैंजी को गर्मी क्यों सताती है, है ना? क्योंकि वो ठंडे मुल्क का रहने वाला है, इसलिए उसे गर्मी बिल्कुल अच्छी नहीं लगती, ठीक है। आगे आ जाइए, हामिद और उसकी बहन ने चिड़ियाघर में कौन कौन से जानवर देखे? तो अब देखिए जो जो जानवर आपको याद रहे, यहाँ पे बहुत सारे जानवर हैं ना कि भाई उन्होंने गैर मुल्की जानवर भी देखे, जैसे पांडा देखा है ना, कंगारू देखा, चिंपैंजी देखा, जिराफ देखा है ना, इसके अलावा सफ़ेद शेर देखा, बंदर, हिरन, हाथी, बारहसिंगा, तो ये बहुत सारे जानवर हैं, ठीक है। इसमें से रीछ जो भी हैं आपकी रंग बिरंगी चिड़िया, तोते, ठीक है, इसमें आपको अगर दो चार भी याद रहते तो उसके बाद आप एक वर्ड लिख दीजिएगा वगैरह, है ना। तो इस तरह से आपका आंसर क्या हो जाता है, पूरा हो जाता है, ठीक है। ज़रूरी नहीं है जितने यहाँ पे दिए गए हैं ये सबके नाम आप लिखें, ठीक है। अगर आप भूल जाते हैं तो आप वगैरह लिख दीजिएगा। अगला लिखा है, जानवरों को बीमारी से बचाने के लिए क्या किया जाता है? तो आपको पता है कि उन्हें बीमारी से बचाने के लिए उनको क्या किया जाता है कि भाई सर्दी गर्मी के लिए उनका इंतज़ाम किया जाता है, ठीक है। उनके पिंजरों को और आसपास जो उनका माहौल है उसको साफ़ किया जाता है, तमाम तरह की उन्हें दवाइयाँ दी जाती हैं, ठीक है, ताकि वो बीमार ना पड़ें, और उनकी ग़िज़ा वगैरह का भी अच्छा ख्याल रखा जाता है, ठीक है। अब देखिए आपका अगला क्या आ जाता है। अगले की अगर हम बात करें तो यहाँ पे आपकी नज़्म है बहादुर बनो, ठीक है, किसकी है? सूरज नारायण की है, ठीक है। अब यहाँ पे आपका लिखा है नज़्म के पहले बंद में बहादुर बनने से क्या मुराद है? तो इसमें लिखा है कि भाई बहादुर बनने का मतलब ये नहीं है कि आप किसी से जाके लड़ें, उसका मुंह तोड़ाएं। बहादुर बनने का मतलब ये है कि आप झूठ ना बोलें, है ना, गलत काम ना करें, बुरी बात ना कहें, हमेशा सच्चाई के रास्ते पे चलें, है ना, जो वादा करें उसे पूरा करें। अगर आपसे कोई गलती हो जाए तो उसको मानें और सॉरी बोले कि हाँ भाई मुझसे गलती हुई है, राइट। इसके बाद आगे लिखा है देखिए, किसी से गुफ्तगू करने के क्या आदाब हैं। तो अगर देखिए आपसे बड़ा है तो उससे क्या करना चाहिए, तमीज़ से बात करना चाहिए, है ना, गलत अल्फाज ज़बान से नहीं निकालना चाहिए, कोई गाली या इस तरह के लफ्ज़ जो हमें इस्तेमाल नहीं करने चाहिए, छोटों से प्यार से हमें बात करनी चाहिए, ठीक है। आगे देखिए लिखा है नज़्म में इल्म की अहमियत किस तरह ज़ाहिर की गई है। तो ये बताया गया है कि भाई दुनिया में इल्म से बड़ी कोई नेमत नहीं है। अगर आप इल्म हासिल करेंगे तो आपको ज़िंदगी में सुकून मिलेगा, अगर आप इल्म हासिल नहीं करेंगे तो कभी भी आप ज़िंदगी में सुकून से नहीं रह सकते, हमेशा परेशान रहेंगे।
ठीक है? अब अगर हम अगले चैप्टर की बात करते हैं तो अगला चैप्टर है एहसान का बदला एहसान, ठीक है? ये कहानी है जो डॉक्टर ज़ाकिर हुसैन ने लिखी है। अभी मैंने आपको बताया कि त्रिलोक चंद महरूम और डॉक्टर ज़ाकिर हुसैन, कबीर और डिप्टी नज़ीर अहमद, इन चारों का ज़िक्र आपके सिलेबस में स्पेशल तौर पर दिया गया। पढ़ने आपको सारे हैं, लेकिन इन चारों को स्पेशल लिया गया, इसलिए मैं यहाँ इन्हें ले रही हूँ। बाकी मैंने आपको ट्रिक बता दी है कि आपको कोई भी आ, कोई भी राइटर या शायर के बारे में अगर करना है तो आप कैसे कर सकते हैं। सबसे पहले उनका नाम क्या है असली वो लिख लीजिए, वो तखल्लुस क्या इस्तेमाल करते हैं वो लिख लीजिए, कब और कहाँ पैदा हुए हैं, जैसे 1897 में पैदा हुए, कहाँ पैदा हुए, हैदराबाद में पैदा हुए, है ना। इसी तरह से 1969 में उनका इंतकाल हुआ है, ठीक है। ठीक है, इसके बाद वो कब और कहाँ मरे ये चीज़ आप देख लीजिएगा, ठीक। आगे आ जाइए, और उन्होंने क्या क्या लिखा, मैंने आपसे कहा था ना कि भाई उन्होंने कौन कौन सी किताबें लिखी हैं, है ना, उनके अदबी कारनामे क्या क्या थे, कौन सी कहानियाँ लिखी हैं। यहाँ देखिए लिखा हुआ है ना, अबू खान की बकरी, लोमड़ी की चालाकी, है ना, मोर का हुस्न, ठीक है। तो इस तरह से जो इनकी किताबें हैं ये आप मतलब इनकी कहानियाँ हैं छोटी छोटी, ये आप लिख सकते हैं। अच्छा, अब इसमें आपके सिलेबस में जो शामिल है वो क्या है, एहसान का बदला एहसान, ठीक है। अब देखिए पहला सवाल लिखा है, डाकुओं ने दुकानदार पर हमला क्यों किया था, ठीक है। तो डाकुओं ने ये समझकर दुकानदार पर हमला किया कि उस वक्त उसके पास पैसा होगा, है ना। डाकू क्या चाहते हैं, डाकू तो सिर्फ पैसा ही चाहते हैं ना, और कीमती घोड़ा देखकर उसके ऊपर हमला कर दिया कि भाई ये बहुत बड़ा ताजिर होगा, इसके पास बहुत सारे पैसे होंगे, ठीक। आगे देखिए लिखा है, दुकानदार को घोड़े के दाम किस तरह वसूल हुए थे। तो घोड़े ने क्या करा, ख़तरा महसूस कर लिया था तो वो बहुत तेज़ी से दौड़ने लगा था और डाकुए से उसने उस ताजिर की जो जान थी उसे बचा दी थी, ठीक है। इस तरह से घोड़े ने अपने पैसे वसूल करा दिए थे। आगे देखिए यहाँ लिखा हुआ है, साइस के बर्ताव की वजह से घोड़े को क्या क्या तकलीफ़ें उठानी पड़ी। तो उसे भूखा रहना पड़ा, बारिश में भीगना पड़ा, है ना। उसने क्या करा था, उसे निकाल दिया था क्योंकि वो बूढ़ा जो जो घोड़ा था वो बूढ़ा हो गया था, उसे दिखना बंद हो गया था, वो किसी काम का नहीं बचा था, है ना। तो इस तरह से उसे बहुत सारी परेशानियाँ उठानी पड़ी थी, भूखा रहना पड़ा, बारिश में घूमना पड़ा, है ना, और भूखा प्यासा इधर उधर मारा मारा फिरता रहा। बाद में बेचारा जब भूख के मारे वो घंटी बजाता है तब उसे इंसाफ मिलता है, है ना। आपने स्टोरी पढ़ी होगी। अगला लिखा है, ऊंचे मकान में घंटा क्यों लटकाया गया था। तो अभी हमने आपको बताया कि अगर कोई शख्स ऐसा है जिसके ऊपर जुल्म हुआ है या जिसका माल या हक मार दिया गया है, तो उस रस्सी पकड़ के घंटा बजाता है, जिसे सुनकर सारे जो वहाँ के पंच हैं, जो बड़े बड़े लोग हैं, वो जमा हो जाते हैं और वो आगे फैसला करते हैं, ठीक है। अब यहाँ लिखते हैं घोड़े ने घंटा किस तरह बजाया। ये क्वेश्चन बेटा रिपीटेड है, इसे आप देख लीजिएगा एक बार कि घोड़े ने घंटा कैसे बजाया था। तो आपको पता है वो भूखा था, जब उसके मुंह पास रस्सी लगी तो वो उसे चबाने लगा, रस्सी के चबाने की वजह से क्या हुआ कि वो घंटा अपने आप बजने लगा।
आगे लिखा है ताजिर का चेहरा शर्म से क्यों सुर्ख हो गया था? क्योंकि जब ताजिर को ये बात पता चली कि उसका जो आ, मतलब घोड़े के रखवाला है उसने क्या करा है, उसको निकाल दिया है है ना? और वहाँ फिर सब जो भी पंच थे उनके सामने उसको शर्मिंदगी का एहसास हुआ कि हाँ भाई इस घोड़े ने तो मेरी जान बचाई थी और मैंने इसे ऐसे ही मारा खरीदा छोड़ दिया, है ना? तब उसे बहुत ज़्यादा शर्मिंदगी का एहसास हुआ कि भाई हमें एहसान का बदला एहसान के साथ देना चाहिए, ठीक है। अच्छा देखिए, जो आपकी गीत था ना, एक देहाती लड़की का गीत, उसमें कोई मरकज़ी ख़याल नहीं था, इसलिए मैंने आपके साथ शेयर नहीं करा। अगर आप उसके ख़ुलासे की बात करेंगे तो वही जो स्टोरी है वही आपकी आ, मतलब ख़ुलासा हो सकता है कि वो लड़की जो है आ, बारिश का मौसम है, बहुत सुहाना मौसम है, वो बहुत अच्छे से गा रही है है ना, उसे अपने मैके की याद आ रही है, वो शायद उसका ससुराल है, वो सारी बातें आप उसमें लिख सकते हैं, ठीक है। अब हम आ जाते हैं जंगल की ज़िंदगी, बांसुरी वाला, ये दोनों चैप्टर आपके नहीं आएंगे। इसके बाद अब आपका आएगा एक पौधा और घास, इस्माइल मेरठी की जो नज़्म है, ठीक है। यह नज़्म का खुलासा मैंने दे दिया है, आप लोग पढ़ लीजिएगा क्योंकि बहुत डिटेल में बहुत लंबा हो जाएगा, ठीक है। अगर हम नज़्म के मरकज़ी ख़याल की बात करते हैं, देखिए नज़्म का मरकज़ी ख़याल ये है कि इसमें एक पौधे की और घास का आपस में मुकाबला किया गया है कि लोग पौधे को तो खूब घा मतलब खाद पानी दे के उसे बचाते हैं और घास को निकाल के फेंक देते हैं, है ना। घास पौधे से यही शिकायत कर रही है, तो पौधा उसे जवाब में यही देता है कि भाई आ, मैं बड़ा हो जाऊंगा तो मैं फल फूल कुछ ना कुछ तो इन इंसानों को दूंगा, है ना। अगर बड़ा होके पेड़ बन गया तो उन्हें छाया ही दूंगा एटलीस्ट, है ना। लेकिन तुम क्या दोगी, तुम कुछ नहीं दोगी, ठीक है। और इंसान जो है हमेशा नफ़ा या फ़ायदा होने वाली चीज़ों को ही अपने पास रखता है, जिनसे उन्हें कोई फ़ायदा नहीं पहुंचता उन्हें वो निकाल के फेंक देता है, ठीक है। तो ये इस नज़्म का मरकज़ी ख़याल था। अगर हम बात करते हैं सवाल जवाब की, तो यहाँ लिखा है नज़्म में घास ने पौधे से क्या कहा है। तो अभी हमने आपको बताया कि वो ये कहते हैं कि भाई तुम्हें मिट्टी, पानी, हवा, जब हम सबका सेम है, खाना पीना हम दोनों का सेम है, फिर भी लोग क्या करते हैं, मुझे उखाड़ के फेंक देते हैं और तुम्हें संभाल के रखते हैं, ऐसा क्यों होता है। अगला सवाल देखिए लिखा है पौधे पर इनायत की नज़र होने से क्या मुराद है। तो अभी हमने आपको बताया कि भाई पौधे को घास की तरह जड़ से उखाड़ कर नहीं फेंका जाता है, है ना, उसे परवान चढ़ने दिया जाता है, यानी उसे बढ़ने पलने दिया जाता है कि भाई वो अच्छे से बढ़े पले, उसे पानी भी देंगे, खाद भी देंगे, है ना, ताकि वो एक अच्छा सा तनावर दरख्त बन जाए, ठीक है, और लोग उसके साए में बैठ सके, उससे फल खा सके। इसलिए लोगों की क्या होती है, उस पर इनायत की नज़र होती है। अगला सवाल देखिए लिखा है पौधे ने घास से शिकायत को बेवजह क्यों कहा। तो पौधे ने घास की शिकायत को बेवजह इसलिए कहा क्योंकि उसे पता था कि मैं और तुम में काफ़ी फ़र्क है, है ना। ठीक है, हम आ, हो सकता है पैदा एक से हुए हों, है ना, और पैदा एक से है, हमारा खुराक एक है, लेकिन मैं और तुम इंसानों को देने के लिए अलग अलग चीज़ें, मतलब तुम कुछ नहीं देते हो और मैं साया, मेवा, फल सब चीज़ें देता हूँ, ठीक है। इसलिए इंसान मुझे अजीज़ रखते हैं और तुम्हें उखा उखाड़ कर फेंक देते हैं।
अगला सवाल लिखते हैं, दुनिया में इज़्ज़त का सेहरा किसके सर बनता है? तो देखिए, इज़्ज़त का सेहरा हमेशा उसके सर बनता है जो किसी को फ़ायदा दे, है ना? उसी के सर इज़्ज़त का सेहरा होगा। जो किसी का नुकसान चाहेगा उसको कोई इज़्ज़त नहीं करता, ठीक है? आगे आ जाइए। अगला जो आपका चैप्टर है ये आपका रेड क्रॉस सोसाइटी नहीं आ रहा है, ठीक है? इसके बाद आपका सिंदबाद जहाज़ी का जो एक सफ़र है ये आ रहा है, ठीक है? ये भी आपका तर्जुमा है अरबी कहानी से, तो इसलिए इसके भी आपके जो राइटर हैं वो नहीं दिए गए हैं, ठीक? अब यहाँ लिखा है लकड़हारे ने खुदा से क्या शिकायत की? तो लकड़हारे ने खुदा से शिकायत ये की थी कि या अल्लाह ये कहाँ का इंसाफ है, मैं सुबह से शाम तक मेहनत करता हूँ, उसके बावजूद मुझे भरपेट खाना नहीं मिलता, है ना? और ये अमीर आदमी है, कोई काम धंधा तो करते नहीं है और दिन में हज़ारों रुपया खर्च कर देते हैं, ठीक है? अगला सवाल देखिए, यहाँ लिखा हुआ है कि लकड़हारे ने सिंदबाद के महल में क्या देखा? तो उसने देखा कि बहुत बड़ा सा दस्तरखान बिछा हुआ है, बहुत सारे लोग बैठे हुए हैं और सामने बहुत सारे लजीज खाने रखे हुए हैं, ठीक है? अब अगला सवाल है, सिंदबाद जहाज़ी सिंदबाद जजीरे पर अकेला क्यों रह गया था? तो आपको पता है कि वो अकेला इसलिए रह गया था कि जब वो जजीरे पे गया था तो जंगल था, बहुत अच्छी हवा चल रही थी, इसलिए वो क्या हो गया, थोड़ी देर सो गया, ठीक है? जब उसकी आँख खुली तो जहाज़ वहाँ से जा चुका था, इसलिए वो जजीरे पर अकेला रह गया था। अगला सवाल लिखा है, लोग घाटी से जवाहरात कैसे हासिल करते थे? तो अभी आपने चैप्टर में पढ़ा होगा कि भाई लोग क्या करते थे, बड़े बड़े गोश्त के टुकड़े को घाटी में फेंक देते थे और जो वहाँ पे चील बड़े बड़े जो चिड़िया वगैरह होती थी वो उस गोश्त को उठा के लाती थी, तो उसमें जो जवाहरात होते थे वो चिपक जाते थे गोश्त में, ठीक है? अब वो क्या करती थी, वो ला के बाहर खाएंगे परिंदे जो थे, तो वो गोश्त के टुकड़े को तो खा लेते थे और जवाहरात बाहर छोड़ देते थे, ठीक है? अगला सवाल देखिए लिखा है, रुखसत होते वक्त सिंदबाद ने लकड़हारे से क्या कहा? तो देखिए यहाँ लिखा हुआ है, रुखसत होते वक्त सिंदबाद ने अपने सफ़र का हाल बयान करा, है ना, और उसे रुखसत करा और रुखसत करते वक्त उसे कुछ रुपए वगैरह दिए, ठीक है, और ये कहा कि मेहनत के बगैर इंसान को राहत नसीब नहीं होती, यानी अगर आप अपनी ज़िंदगी में राहत चाहते हैं, सुकून चाहते हैं, तो उसके लिए पहले आपको मेहनत करनी ही पड़ेगी, ठीक है। इसके बाद देखिए अब आपका जो अगला चैप्टर है वो है कहावतों की कहानी, जो फ़ुरक़त काकोरवी ने लिखा है, ठीक है। अब इसका पहला जो सवाल है वो लिखा है, मकूला वही मुर्गे की एक टांग का क्या मतलब है? तो कहते हैं इसका मतलब है कोई शख्स हकीकत के ख़िलाफ़ अपनी बात पर अड़ा रहे, यानी ऐसी बात जो हकीकत में नहीं है और फिर भी वो कहे नहीं ये तो सच है, ठीक है। अगला सवाल, मुर्गे की दूसरे टांग निकलने पर खान सामा ने साहब से क्या कहा? तो खान सामा ने कहा कि आप उस पके हुए मुर्गे के सामने भी हशश करते तो वो भी अपनी दूसरी टांग निकाल देता, ठीक है। आगे आ जाइए अगले सवाल पे।
अब यहाँ लिखा है ऊँट किस कल बैठता है का किस्सा क्या है बताइए। तो आपको पता है कि भाई दो लोग थे, एक कुम्हार था, एक सब्ज़ी फरोश था, ठीक है। दोनों ने मिलकर एक ऊँट लिया था किराए पर और एक तरफ बर्तन रखे थे, एक तरफ सब्जियाँ रखी थी, ठीक। रास्ते में ऊँट क्या करता है, अपनी गर्दन घुमाता है और सब्जियाँ खा लेता है। अब कुम्हार को ये लगता है कि अरे वाह, पैसे तो दोनों ने आधे आधे दिए थे किराए के, लेकिन इस बेचारे सब्जी वाले को तो क्या हो गया, नुकसान हो गया, है ना। और मैं अब जाके वहाँ पे अपने मिट्टी के बर्तन बेचूंगा और मुझे प्रॉफिट हो जाएगा। लेकिन जब अपनी मंजिल पे ऊँट पहुँचता है तो वो उसी करमट बैठता है जिस तरफ बर्तन रखे होते थे, और उसके भी सारे बर्तन क्या हो जाते हैं, टूट जाते हैं। अब जो सब्ज़ी वाला होता है वो हंसता है और कहता है, है ना, कि भैया देखो ऊँट किस कल बैठता है, ठीक। ज़रूरी नहीं है कि ऊँट उसी कल बैठे जिस कल क्या है, सब्जियां हैं। समझ में आ रही है? तो किसी के नुकसान पर कभी भी हमें खुश नहीं होना चाहिए, ठीक। अब अगला देखिए, यहाँ लिखा है हुजूर आपकी जूतियों का सदका है, इस मकूले से मुतालिक क्या लतीफ़ा मशहूर है बताइए। तो अगर आपने ये स्टोरी पढ़ी होगी तो आपको पता होगा कि एक मस्खरे ने अपने दोस्तों की दावत की थी। जब वो लोग अंदर आए तो जूते बाहर उतार कर आए और उसने क्या करा, उनके जूते चप्पलों को ले जाके कबाड़ी वाले को बेच दिया और उसी से उनको खाना पका के खिला दिया, ठीक। जब खाना अच्छा बना तो सबने कहा वाह वाह खाना तो बहुत अच्छा बना है। तो उसने क्या कहा, आप ही की जूतियों का सदका है। और जब वो बाहर आए तो उन्होंने देखा जूतियाँ गायब थी। तो उसने कहा अरे मेरी जूतियाँ कहाँ गईं? तो उन्होंने क्या कहा कि अभी तो कहा मैंने, आपकी तो जूतियों का सदका था। आई बात समझ में? आगे आ जाइए। अगला सवाल देखिए, यहाँ लिखा है ऊँट के गले में बिल्ली, इस मुकले का इस्तेमाल कब किया जाता है? तो लिखते हैं जब कोई शख्स किसी मुश्किल में पड़ जाए तो उसे छुटकारा पाने की फ़िक्र में उस वक्त ये मुहावरा करा जाता है कि भाई आप इससे छुटकारा इस तरह से पा सकते हैं, ठीक है। अगले हम चैप्टर पे आ जाते हैं। तो देखिए अगला चैप्टर जो आपका है ना, छुट्टी का दिन है, ठीक है। ये नज़्म आपकी नहीं आ रही है। अब इसके बाद आपका चैप्टर आ रहा है तिनका थोड़ी सी हवा से उड़ जाता है। ये कहानी है जो कि तर्जुमा करा है मोहम्मद मुजीब साहब ने, ठीक है। तो देखिए पहला सवाल लिखा है सागुन के दरख्त पर बैठा बैठ कर उकाब ने क्या सोचा? तो उसने सोचा कि भाई देखो क्या लिखा है, सागुन के दरख्त पर बैठकर उसे जो मंज़र नज़र आया उसकी खूबसूरती में खो गया और उसने सोचा कि क्या है, दुनिया एक सिरे से दूसरे सिरे तक तस्वीर की तरह मेरे सामने है, ठीक है। उकाब ने अगला सवाल देखिए लिखा है उकाब ने आसमान की तरफ देखकर खुदा से क्या कहा? तो उकाब ने आसमान की तरफ देखकर खुदा का शुक्र अदा किया कि अल्लाह ने उसे परवाज़ की ऐसी ताकत अता की है, है ना, जिस बुलंदी तक कोई नहीं जा सकता वहाँ तक वो उकाब जा सकता है। अगला सवाल देखिए लिखा है मकड़ी पहाड़ की बुलंदी तक कैसे पहुंची? तो आपको पता है कि भाई वो उसके पैर पर लटक के उसके पर में दुम में छुप गई थी और जाके वहाँ पे पहुंच गई थी, और जब पहाड़ पे पहुंची तो वहाँ से उससे अलहदा हो गई, निकल गई उसके पर में से, ठीक है।
अगला सवाल लिखा है, मकड़ी का अंजाम क्या हुआ? तो आपको पता है मकड़ी जो है हवा से एक सेकंड में नीचे आके गिर गई, है ना? क्योंकि जब वो वहाँ पहुँची तो उसने उकाब का शुक्रिया अदा नहीं किया कि भाई मैं तुम्हारी वजह से इस बुलंदी तक पहुँच गई। उसने उल्टा उससे ये कहा कि तू किस बात का शुक्र अदा करता है, देख मैं भी तो यहाँ तक पहुँच गई, है ना? और जब एक तेज़ हवा का झोंका आया तो वो पहाड़ से एकदम ज़मीन पर आकर गिर गई। और उकाब क्या होता है, भारी होता है, तो वो नहीं उड़ा। ठीक है, आगे आ जाइए अगले सवाल पर। अब देखिए आपका अगला सवाल लिखा है, इस कहानी से आपको क्या सबक मिलता है? तो इस कहानी से हमें सबक ये मिलता है कि हमें कभी भी घमंड नहीं करना चाहिए, है ना? अगर किसी इंसान को बिना काबिलियत या बिना हुनर के कोई समाज में मुकाम मिल जाता है तो क्या हो जाता है, मगरूर हो जाता है, फिर वो घमंड करने लगता है, है ना? और वो ये भूल जाता है कि ये हमें कैसे, ये मुकाम हमें कैसे हासिल हुआ है, है ना? और इसका जो हम घमंड कर रहे हैं इसका अंजाम क्या हो सकता है। ठीक है, तो आप लोग कर लेंगे। आगे आ जाइए। अब देखिए अगला जो सवाल है ये आप चैप्टर जो है ये आपका दोहे का है और ये किसने लिखा है, कबीर ने लिखा है। ठीक है, तो मैंने अभी आपको बताया है कि भाई आप किसी भी राइटर के बारे में या किसी भी शायर के बारे में कैसे याद कर सकते हैं कि भाई उनका असली नाम क्या है, ठीक है, वो तखल्लुस क्या इस्तेमाल करते हैं, कब और कहाँ पैदा हुए हैं, कब और कहाँ उनकी वफ़ात हुई है, ठीक है, उसके अलावा उन्होंने क्या क्या चीज़ें लिखी हैं, बस इतना आप लिखेंगे, यही आपके लिए सफिशेंट होगा। अब देखिए अगर हम बात करते हैं दोहे के बारे में तो लिखते हैं पहले दोहे में कबीर ने क्या बात कही है। तो देखिए अब आपको पता है कि कबीर ने कहा है कि आदमी बड़ा हो तो उसके ज़ात से किसी को फ़ायदा भी पहुंचना चाहिए। खजूर का दरख्त भी बहुत बड़ा होता है, है ना, लेकिन उससे किसी को आराम या साया नहीं मिलता और फल भी उससे इतने दूर लगते हैं कि आप बआसानी उसे नहीं तोड़ सकते। ठीक है, अगला सवाल लिखा है लालच करने से मक्खी को क्या सज़ा मिली? तो लालच करने से उसे ये सज़ा मिली कि उसे उसी गुड़ में चिपक कर अपनी जान को गंवाना पड़ा। आगे लिखा है माटी ने कुम्हार से क्या कहा? तो माटी ने कुम्हार से कहा कि आज तू मुझे कुचल, कल मैं तुझे कुचलूंगी, है ना। क्यों? क्योंकि मरने के बाद इंसान को मिट्टी में ही मिलना है। अगला सवाल देखिए लिखा है आखिरी दोहे में कबीर ने क्या मशवरा दिया है? तो आखिरी दोहे में कबीर ने मशवरा ये दिया है कि जब उम्र आखिर हो जाए, है ना, जब इंसान बूढ़ा हो जाए और लाठी या लकड़ी के सहारे चलने लगे तो उसे समझ लेना चाहिए कि अब वो दुनिया में चंद दिनों का मेहमान है, ठीक है, और उसे अपनी असली घर जाने की तैयारी करनी चाहिए, यानी अल्लाह पाक पास जाने की तैयारी करनी चाहिए। ठीक है, तो ये हो गए कबीर के दोहे। अब आ जाइए मसनवी सैयारा पर। इसके आपके राइटर जो है वो नहीं दिए गए हैं क्योंकि ये मजमून भी कहीं से आपका अखज़ है। ठीक है, तो अब आपका इसमें पहला सवाल बनता है कि 19 अप्रैल 1975 को जारी किए गए टिकट की खसूसियत क्या है। ठीक है, तो क्या खसूसियत थी? तो आपको पता ही ये क्वेश्चन बेटा पेपर में कई बार पूछा गया है, तो आप ये याद करिएगा। टिकट के आधे हिस्से पर क्या था, ज़मीन का किनारा दिखाया गया था, पीछे गहरा नीला आसमान है, बीच में हल्के आसमानी रंग का कैसा है नगीने जैसा एक मसनवी सैयारा बनाया गया है, दाईं तरफ हिंदी में और अंग्रेज़ी में आर्यभट्ट 1975 लिखा हुआ है। ठीक है, आगे लिखते हैं, हिंदुस्तान के पहले मसनूई सैयारे का क्या नाम था? आर्यभट्ट। आर्यभट्ट कौन थे? तो आर्यभट्ट हिंदुस्तान के कदीम मशहूर क्या थे? रियाजी दां थे। आगे आ जाइए, अगला सवाल लिखा है, हिंदुस्तान से पहले किन मुल्कों ने खला में मसनूई सैयारे भेजे? ये क्वेश्चन भी बेटा पूछा जाता है अक्सर पेपर में, तो इसे भी आप लोग याद कर लीजिएगा अच्छे से कि हिंदुस्तान से पहले ग्यारह मतलब दस लोगों ने भेजे थे, हिंदुस्तान ग्यारहवां मुल्क था। तो दस लोग में कौन कौन से थे? रूस, अमेरिका, बरतानिया, कनाडा, इटली, फ्रांस, ऑस्ट्रेलिया, मगरबी जर्मनी, ठीक है, चीन और जापान। इसके बाद अपना सैयारा यानी हिंदुस्तान का सैयारा गया था। अगला सवाल देखिए, यहाँ लिखा है मसनूई सैयारे के क्या फ़ायदे हैं? तो देखिए, मसनूई सैयारा जब हम खला में भेज देते हैं तो उससे ना हमें ज़मीन में जो भी हरकतें हो रही होती हैं उनका अंदाज़ा पहले से ही लगा लेते हैं हम लोग, है ना। जो भी तब्दीलियाँ आने वाली हैं मौसम में या समुद्री तूफ़ान आने वाला है, कुछ भी ज़लज़ला आने वाला है, ए टू जेड जो भी है, जो भी तब्दीलियाँ होती हैं उनको हम पहले से ही नोटिस कर पाते हैं और ऊपर से ज़मीन का नक्शा भी हम देख पाते हैं कि हमारी ज़मीन कैसी है, ठीक है। अब देखिए अगला सवाल यहाँ लिखा है, सारी दुनिया एक गांव में कैसे तब्दील हो गई है? तो आपको पता है किसकी वजह से हो गई, ये भी मसनूई सैयारे की वजह से ही हुई है कि हमारी पूरी दुनिया जो है वो एक गांव में तब्दील हो गई। इंटरनेट है ना, मसनूई सैयारे की वजह से क्या आ गया, इंटरनेट आ गया है। और अब क्या है, कोई भी हादसा एक कहीं भी किसी भी मुल्क में होता है तो वो फ़ौरन पूरी दुनिया में पता चल जाता है कि भाई वहाँ ये चीज़ हुई है, ठीक है। आगे आ जाते हैं बेटा, अब आपका अगला जो चैप्टर है वो नज़्म है अफसर मेरठी की बहार के दिन, ठीक है। तो उस नज़्म का मरकज़ी ख़याल यहाँ लिखा है, जब मौसम बहार आता है तो उसका बाग़ों, फूल और परिंदों पर किस तरह से असर होता है, है ना। आदमी, इंसान, सब लोग कैसे खुश खुश नज़र आते हैं, उस चीज़ को यहाँ बताया गया है। अब आप हम अगर सवाल की बात करते हैं तो लिखा है बाहर के ज़माने में बाग का मंज़र कैसा होता है, है ना। तो हर चीज़ पे हरियाली होती है, है ना, फूल फल, चिड़िया चहकती हुई नज़र आती हैं, सब तरफ खुशबुएँ होती हैं, ग्रीनरी होती है सब तरफ। तो ये चीज़ आप लोग यहाँ से लिख सकते हैं। अगला लिखा है सवाल, आदमी पर बाहर का क्या असर होता है? तो क्योंकि मौसम बहुत दिलकश होता है, बहुत खुशगवार होता है, तो इंसान की जिस्म में भी एक नई ताकत आ जाती है, एक नई क़ुव्वत आ जाती है, वो भी खुश खुश नज़र आने लगता है, ठीक है। आगे लिखा है बाहर की सुबह, शाम और रात कैसी होती हैं। देखिए यहाँ लिखा है सुबह का मंज़र कैसा होता है, बहुत भला और दिलफरेब होता है, ठीक है। शाम बहुत हसीन होती है, रूह परवर होती है और रात को आसमान पर चांदनी का ये आलम होता है कि फ़िज़ा में मस्ती और मदहोशी छा जाती है, ठीक है। आगे आ जाइए। अब देखिए नेक्स्ट आपका गांव पंचायत जो है वो आ नहीं रहा है। इसके बाद मुल्ला नसरुद्दीन आ रहा है और वक्त आ रहा है, ठीक है। मुल्ला नसरुद्दीन किसने लिखा है? अहमद जमाल पाशा ने लिखा है, तो इन्हें पढ़ लेते हैं। अब देखिए यहाँ लिखा है मुल्ला नसरुद्दीन के बारे में क्या क्या रवायतें मशहूर हैं। तो लिखते हैं कि उन्होंने मुख्तलिफ़ मुल्कों का क्या करा है, सफ़र किया है, मुख्तलिफ़ दरबारों से वाबस्ता रहे हैं, तुर्की, ईरान, अरब, हिंदुस्तान, चीन।
वगैरह भी वो गए हैं, घूम फिर के आए हैं, ठीक है। अब पता नहीं ये सब हकीकत है या कयास आराई, ये तो पता नहीं, ठीक है। आगे आ जाइए, यहाँ लिखा है मुल्ला नसरुद्दीन का नाम आज भी क्यों ज़िंदा है? तो वो हाजिर जवाब थे, खुशबाश थे, ठीक है, और ज़िंदा दिल थे। इन्हीं सब चीज़ों की वजह से उनका नाम आज भी ज़िंदा है। आगे लिखते हैं मुल्ला नसरुद्दीन को हर फ़न मौला क्यों कहा जाता था? इसलिए कहा जाता था क्योंकि वो हर फ़न में माहिर थे, यानी कोई भी काम ऐसा नहीं था जो उन्हें नहीं आता था, ठीक है। अगला सवाल लिखा है मुल्ला नसरुद्दीन की बातें दिल पर क्यों असर करती हैं? क्योंकि देखिए वो ना बहुत बड़ी बड़ी बात को भी ना हंसी मजाक में बोल जाते हैं, ठीक है। उनको उनका जो समझाने का तरीका है ना वो बहुत अच्छा है, वो किसी को तंज नहीं करते, वो प्यार से, है ना, हंसी मजाक से ही चीज़ों को समझाते हैं ताकि लोगों को समझ में भी आ जाए और उनकी बात भी हो जाए, ताकि लड़ाई झगड़ा भी ना हो, ठीक है। अगला सवाल देखिए यहाँ लिखा है मुल्ला नसरुद्दीन ने हंसी मजाक को अपना शेरा क्यों बनाया? क्योंकि देखिए अगर मैं किसी से डायरेक्ट कोई बात कहूँगी ना कि भाई तुम बहुत बुरे हो, तुम्हें ये बात समझ नहीं आती, तो वो मुझसे लड़ने खड़ा हो जाएगा, अच्छा जी आपको बड़ा आती है, है ना। लेकिन अगर वही बात हंसी मजाक में किसी एग्जाम्पल के साथ समझाई जाए तो लोगों को ज़्यादा अच्छे से समझ में आएगी, इसलिए उन्होंने हंसी मजाक को अपना शेरा बनाया, ठीक है, ताकि लोगों को बात भी समझ में आ जाए और कोई लड़ाई झगड़ा भी ना हो। अब देखिए लास्ट जो आपका चैप्टर है वो वक्त है, डिप्टी नज़ीर अहमद का मजमून है ये, ठीक है। तो फिर से मैं आपको कह रही हूँ कि भाई ये वीडियो आपकी उन बच्चों के लिए सफिशेंट है जो भाई सिर्फ पास होना चाहते हैं, है ना। लेकिन अगर आप खूब अच्छा स्कोर करना चाहते हैं तो आप डिटेल वीडियोस भी देख के जाइएगा, लिंक मैं डिस्क्रिप्शन और कमेंट बॉक्स में दे दूँगी, ठीक है। इसके अलावा त्रिलोक चंद महरूम, डॉक्टर ज़ाकिर हुसैन कबीर और अब डिप्टी नज़ीर अहमद के बारे में मैं आपको बता रही हूँ। बाकी सबके बारे में भी आपके बुक में लिखा हुआ है, एक बार वहाँ से आप उन्हें पढ़ के जाइएगा। कैसे पढ़ना है ये मैंने आपको बता दिया है कि भाई पहले उनका असली नाम पढ़ लीजिए क्या है, तखल्लुस अगर इस्तेमाल करते हैं तो क्या इस्तेमाल करते हैं, है ना, कब और कहाँ पैदा हुए हैं, कब और कहाँ उनकी वफ़ात हुई है। इसके अलावा उन्होंने अगर उन्हें कोई ख़िताब मिला है, ठीक है, तो वो लिख लीजिए। इसके अलावा उन्होंने कुछ नॉवेल या कुछ भी लिखा है ए टू जेड तो वो लिख लीजिए। जैसे अब डिप्टी नज़ीर अहमद की अगर हम बात करें तो इन्होंने ना सबसे ज़्यादा नॉवेल लिखे हैं। तो देखिए यहाँ लिखा हुआ है ना, मिरातुल नज़ीर, मिरातुल रूस है, बिनातुल नाश है, तौबतुन नसूह है, इब्नुल वक्त है, है ना। तो बहुत सारे उनके नॉवेल हैं जिसे आप याद कर सकते हैं, जो भी नाम आपको याद हो जाए दो चार वो आप लिख लीजिएगा, ठीक है। अब इनके सवाल पे आ जाते हैं। तो इनका पहला सवाल लिखा है दुनिया में वक्त की तलाफ़ी क्यों मुमकिन नहीं है? तो देखिए जाहिर सी बात है जो वक्त गुजर गया वो कभी वापस नहीं आएगा, ठीक है। अब आपने पूरे साल पढ़ाई नहीं करी, क्या वो वक्त वापस आ पा रहा है? नहीं आ रहा ना। अब आपको लग रहा है कि मैम इंपॉर्टेंट भी बता दीजिए, मैम एक काम किया पूरा पेपर ही हमें दिखा दीजिए ताकि हम बस वही पढ़ के जाए वही लिखी हैं, क्योंकि हमने पूरी साल तो पढ़ाई की नहीं है, है ना। तो यहाँ पे वही बात बता रहे हैं कि जो वक्त गुजर जाता है वो कभी वापस नहीं आता, इसीलिए कह रहे हैं दुनिया में वक्त की तलाफ़ी मुमकिन नहीं है, ठीक है।
अगला सवाल लिखते हैं, वक्त ज़ाया करने से इंसान किस किस्म के हालात से दो चार हो सकता है? तो देखिए, इसका अंदाज़ा आप खुद लगा सकते हैं कि अगर आप वक्त बर्बाद करते हैं तो एग्ज़ाम टाइम में आपको पछताना पड़ता है है ना? कि भाई है, अगर वो टाइम पे हम पढ़ लेते तो आज हमें इस तरह से मैम से रिक्वेस्ट करके ये चीज़, वो चीज़ नहीं मांगनी पड़ती, हमें सब कुछ आ रहा होता अपने आप से, है ना? तो यही चीज़ है, बाकी आप आंसर यहाँ देख सकते हैं। अगले सवाल पे आ जाइए, यहाँ लिखा है, वक्त के सही इस्तेमाल से इंसान में क्या क्या खूबियाँ पैदा होती है? देखिए, अगर इंसान वक्त का सही इस्तेमाल करता है तो कभी वो परेशान नहीं होगा, ठीक है? दूसरी चीज़, वो हमेशा अपने मकसद में कामयाब होगा, ठीक है? तीसरी चीज़, अगर वो वक्त का पाबंद है तो वो वक्त पे सोएगा, वक्त पे खाएगा, वक्त पे उठेगा, तो इससे वो सेहतमंद भी रहेगा, है ना? सारे काम भी वक्त पर कर लेगा। तो इस तरह से कहने का मतलब ये है कि फ़ाइनली वो एक, हम कह सकते हैं, हष्ट पुष्ट, बिल्कुल सेहतमंद आदमी बनेगा और कामयाब आदमी बनेगा, राइट? तो यहाँ पे इसी चीज़ को उन्होंने दिखाने की कोशिश की है कि बेटा आप लोग अपने वक्त को ज़ाया ना करें, है ना? आपका नेक्स्ट ईयर टेंथ है, अगर आप अभी से अपने वक्त को ज़ाया करेंगे, चीज़ों को नहीं समझेंगे तो टेंथ में आप क्या करेंगे, फेल हो जाएंगे, ठीक है? तो ये थी आपकी वीडियो, इसमें मैंने वन शॉट में आपको पूरी बुक को बता दिया है। अब अगर हम बात करते हैं दूर पास की, तो देखिए जैसा मैंने आपसे शुरू में ही कहा कि मैं डिस्क्रिप्शन में वीडियोस के लिंक डाल दूंगी, आप चाहें तो देख लीजिएगा। वैसे उससे क्वेश्चन अभी तक नहीं आए हैं, क्या पता आपके टीचर्स आपको दे दें, तो इसलिए आप लोगों से पढ़ के जाइएगा, ठीक है। grammar की वन शॉट भी डाल दी है, और अगर आप चाहें डिटेल में पढ़ना तो वो भी मैं आपके साथ प्लेलिस्ट शेयर कर दूँगी, वहाँ से आप लोग देख लीजिएगा। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, और इसके अलावा मैं आप लोग के लिए जब पेपर हो जाएगा तो आंसर शीट भी अपलोड करूंगी, अगर आपका दिल चाहे तो आप लोग देख लीजिएगा, मिला लीजिएगा कि आपके कितने क्वेश्चन सही रहे, ठीक है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, थैंक यू फॉर वॉचिंग।